चलिए खबरों में आगे बढ़ेंगे। Jharkhand विधानसभा चुनाव की घोषणा से पहले हेमंत सरकार जो है कैबिनेट बैठक करने वाली है और बता दें कि कल 14 अक्टूबर को कैबिनेट की बैठक बुलाई गई है और ऐसा माना जा रहा है कि यह मौजूदा सरकार के कार्यकाल का अंतिम कैबिनेट बैठक है। बैठक में कई अहम प्रस्तावों पर मुहर लग सकती है।
Jharkhand सरकार के लिए कल अहम बैठक है, कैबिनेट बैठक कल अहम है, क्योंकि Jharkhand आगामी विधानसभा के चुनाव के पहले यह हेमंत सरकार के लिए कैबिनेट की बैठक अंतिम होगी, क्योंकि इस कैबिनेट के बैठक में कई अहम प्रस्ताव आने की उम्मीद है। और हेमंत सरकार के लिए कल जो कैबिनेट बैठक हेमंत सरकार, हेमंत सोरेन जो मुख्यमंत्री हैं उनकी अध्यक्षता में बैठक होगी और इस बैठक में उम्मीद है कि कई अहम प्रस्ताव आने की उम्मीद है कि आगामी विधानसभा में कैसे हम जो इस कैबिनेट के अहम प्रस्ताव आएंगे, कैसे हम विधानसभा में जो चुनाव होगा और उसके पहले इस कैबिनेट में अहम प्रस्ताव लाने का यह आशा लगाया जा रहा है कि हम जब विधानसभा चुनाव में हेमंत सरकार जाएगी तो क्या जनता के बीच में कहेगी कि हम यह, यह कैबिनेट में यह अहम मुद्दे को अपने कैबिनेट में लाकर जनता के बीच में जाएंगे। और कई प्रस्ताव, चाहे मैया सम्मान योजना और कई जो आवास, अबुआ आवास योजना पहले भी कैबिनेट के बैठक में मोहर लग चुकी है और कई लोगों को जो विधानसभा चुनाव के पहले यह योजना लोगों के बीच में विधानसभा के चुनाव के पहले कैसे हेमंत सरकार ने अपनी उपलब्धि गिना रहे हैं। लेकिन कल को, कल जो बैठक कैबिनेट की अहम बैठक है और इसमें कई प्रस्ताव आने की उम्मीद है, क्योंकि कुछ समय के बाद विधानसभा का चुनाव का घोषणा हो जाएगा, तो कल अहम बैठक हेमंत सोरेन मुख्यमंत्री की अध्यक्षता में अहम बैठक होगी और इस बैठक का उद्देश्य है कि कैसे जनता के बीच में जाए, क्योंकि हम पांच साल क्या काम किए हैं यह भी मायने रखेगा कि कल जो कैबिनेट की बैठक होगी और इस बैठक का उद्देश्य है कि हम जो काम किए हैं उसको जनता के बीच में बताएंगे कि हम यह, यह अहम मुद्दे पर काम किए हैं, हमें फिर से मौका दीजिए और आने वाला चुनाव में हमें फिर से सरकार की गद्दी पर बैठाएं और आपके लिए काम करेंगे। अपने सहयोगी सुनील स्वांसी के साथ संतोष कुमार, kashish news, रांची।